Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। सुबह का टाइम है अभी और मैं आई थी नीचे। यहाँ पे पीपल का जो पेड़ है सोसाइटी के अंदर ही है, कैंपस के। यहाँ पे ना बहुत सारी चींटियाँ रहती है, तो मैं अगर इस टाइम पे उतरती हूँ ना तो चीनी ले आती हूँ और यहाँ पे डाल देती हूँ, क्योंकि यहाँ चींटी जो है ना चीनी खा लेती है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे सरस्वती जी की एक बहुत ही प्यारी सी मूर्ति थी, पता नहीं खंडित भी नहीं थी, फिर भी कोई क्यों रख के चला गया था। और एक शिव जी भी रखे थे, बहुत ही क्यूट से छोटे से। और यहाँ पे ना आप देख सकते हैं बच्चों के खेलने के लिए ना अलग-अलग कोर्ट बनाए हुए हैं। शाम के टाइम बच्चे आते हैं, लेकिन अभी तो सारे ही बच्चे स्कूल गए हुए हैं, छोटे हो बड़े हो सभी का जो है ना स्कूल टाइम है। तो बिल्कुल शांति थी, नीचे कोई भी नहीं था और मैं ही बस अपना काम की और वहाँ से निकल के सीधे आ गई यहाँ ग्रीन मार्ट में, क्योंकि मुझे दूध लेना था।
भैया। बड़ा है माल। कितना? तीन वन जीरो एट। और बड़ा है माल। बर्गर नहीं आया। अभी आएगा दोपहर तक बोला, शाम तक बोला।
ग्रीन मार्ट में ही ना बाहर की तरफ जो है फ्रूट्स और वेजिटेबल्स भी मिलते हैं। तो आज मेरी नज़र स्ट्रॉबेरी पे पड़ी, बहुत सुंदर लग रही थी देखने में, एकदम रेड रेड थी, बड़ी बड़ी। और अब सीज़न भी आ रहा है ना तो स्ट्रॉबेरी बहुत आएगी। पूना में जो है ना स्ट्रॉबेरी बहुत अच्छी आती है। बस ये है कि आपको जो है ना देख के क्वालिटी लेनी पड़ती है। और यहाँ पे देखिए मैं जाने से पहले जो है ना अभी जो कल शाम को क्या है ना कि मार्केट से ये थोड़ी बहुत सब्जियाँ लेके आए थे, तो उसमें मैंने ना ये हरे वाले चने मंगाए थे। बहुत जगह इसे छोलिया भी कहते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं बताइएगा, मैं तो इसे हरा चना ही कहती हूँ। ये लेके आए थे तो अभी मैंने सारा छील लिया और इसमें बहुत टाइम जाता है। पता नहीं दिन भर में जो है ना घर में छोटे बड़े कितने सारे काम होते हैं जिनको ख़त्म करते करते ही ना हमारा पूरा टाइम जो है उसी में ही चला जाता है। तो उसके बाद फिर मैंने क्या किया, इनका टिफ़िन फटाफट पैक किया। आने के बाद मैंने छोला बनाया था और एक आलू का पराठा इनके लिए बनाई, मेरे लिए प्लेन पराठा। इनका टिफ़िन पैक कर दिया है। छोला अभी गर्म था तो मैंने जो है ना इसमें ढक्कन नहीं लगाया, मतलब ऐसे ही इसे मैं अभी डाल करके जो है ना पंखे में रख दूँगी ताकि जो ये ठंडा हो जाए, उसके बाद मैं इसे पैक कर दूँ। तो नीचे से आने के बाद मैंने फटाफट से इनका लंच बॉक्स तैयार कर दिया, क्योंकि आज इनको जाना था ऑफिस। और अयन को मैंने सुबह में दिया था आज आलू का पराठा, तो अभी ब्रेकफास्ट में भी ये वही खा लिए।
तो यहाँ पे मैंने अपनी क्लीनिंग स्टार्ट कर दी है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं किचन से, क्योंकि किचन में मुझे हार्डली जो है ना फोर्टी मिनट्स लगते हैं और उसके बाद जो है ना मैं घर के बाकी के काम ख़त्म करती हूँ। बाकी के कामों में जो है ना झाड़ू, पोछा, डस्टिंग, ये सारी चीज़ों को करने में मुझे एक डेढ़ घंटा लग ही जाता है। तो जिसमें का टाइम कम लगे वो काम मैं पहले ख़त्म करने की कोशिश करती हूँ। तो यहीं पे मैं खड़ी होकर के ना गाइस रोटियाँ बेलती सेकती हूँ। तो कई बार क्या है सूखा आटा वगैरह जो है थोड़ा बहुत फैल जाता है। इस ट्रे को में से अगर मैं कटलरी वाले में से कुछ निकालने के लिए अगर इसे खोला है तो तो अभी मुझे वैसा ही लग रहा था कि इसमें आटा वगैरह फैल गया, कुछ गंदगी है, तो मैंने एक बार गीले कपड़े और सूखे कपड़े से इसे पोंछ दिया है। सारी ही चीज़ें अलग-अलग करके अच्छी से अरेंज कर दी है। कई बार क्या होता है ना कि जल्दी-जल्दी में अगर मैं कुछ निकाल रही हूँ, रख रही हूँ ना, तो इससे क्या हुआ था स्पून और फोक दोनों मिक्स हो गए थे, तो मैंने दोनों को ही अलग-अलग करके रख दिया। नाइफ़ बिल्कुल अलग रखती हूँ क्योंकि कोई भी शार्प चीज़ या नुकीली चीज़ अगर हम जल्दबाजी में काम कर रहे हैं, निकाल रहे हैं, रख रहे हैं, तो उसमें चोट लगने का रिस्क रहता है। तो मैं जितने भी नाइफ्स रहते हैं ना वो सब एकदम अलग रखती हूँ। और आज मैंने ना छोला बनाया था क्योंकि सब्ज़ी सारी ख़त्म हो चुकी थी, कुछ भी नहीं था कि मैं बना पाऊँ। और आलू आलू खा के ना बिल्कुल दिमाग ख़राब हो गया था मेरा कि मैं आलू तो नहीं बनाने वाली हूँ। अयन बोला भी मुझे कि आप मुझे आलू की सब्ज़ी पराठा दे दो, लेकिन मैंने बोला कि नहीं तुम आलू का पराठा ले जाओ, मैं तुमको आलू का पराठा दे देती हूँ, लेकिन आलू की सब्ज़ी मैं नहीं बनाने वाली हूँ। क्योंकि जब सब्ज़ी ख़त्म होती है ना यार, कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है, कुछ भी नहीं है आलू बना लो, कुछ भी नहीं है आलू बना लो। तो मैंने बोला नहीं मैं रात को ही छोला भिजा के रख दूँगी, सुबह मैं कल छोला ही बनाने वाली हूँ। तो अभी हस्बैंड को भी मैंने वही दिया है लंच में, और आलू का पराठा वो खा के गए। मैं प्लेन पराठा खाई क्योंकि मुझे आलू का पराठा थोड़ा कम पसंद आता है और मैं प्लेन पराठा खा लेती हूँ ऐसे ही अचार वगैरह के साथ में। तो मैंने अभी मीठा अचार ले लिया था क्योंकि अभी मम्मी जब आई थी ना तो मम्मी बहुत सारा अचार लेके आई थी। और कभी-कभी अगर हम पराठे के साथ अचार खाते हैं ना तो वो टेस्टी भी लगता है। डेली डेली हम एक चीज़ नहीं खा सकते हैं, लेकिन कुछ कभी गैप करके या कुछ चेंज करके खाया ना तो वही चीज़ अच्छी भी लगती है। कौन-कौन एग्री करता है इस चीज़ से मुझे बताना। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है कि कभी कुछ चेंज कर लिया। तो यहाँ पे देखिए किचन मैंने पूरा क्लीन कर दिया था, जो भी बर्तन थे वो खाली कर लिए, छोला जो बचा था उसे निकाल के छोटे बर्तन में रख दिया था और आटा जो बचा था वो फ्रिज में रख दिया। पूरा काउंटर टॉप अच्छे से साफ़ कर दी, गैस साफ़ हो गई थी और बर्तन सारे मांज लिए थे, बास्केट में रखे थे। अभी मैंने बालकनी में नहीं रखे हैं, थोड़ा पानी उसका निकल जाए उसके बाद मैं बास्केट को बाहर ले जाके रख दूँगी और जब सूख जाएंगे तो फिर उनको उनकी जगह पे लगाऊंगी। तो उसके बाद में जो अब बारी आती है ना, ये आती है टीवी यूनिट जो रख है इसे साफ़ करने की, क्योंकि ड्रॉर जो बंद वाले हैं ना उसमें इतना कबाड़ भरा हुआ था, पता नहीं क्या क्या। जब मैं इसे खोली और इसमें से जब चीज़ें निकाली तो मुझे समझ में आया कि पता नहीं क्या क्या इसमें रखा है। कई दिनों से मैं इनसे कह रही हूँ कि आप थोड़ा सा टीवी को ना हटा दो, तो मैं इस पे जो ये क्लोथ बिछा हुआ है इसे हटा लूँ, इसके रनर को, क्योंकि मुझसे अकेले से ये चीज़ होगी नहीं। और ये मुझे लग रहा है कि गंदी हो गई है, इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट आ गई है। कोई भी कपड़ा बिछा हो कहीं पे, रनर बिछा हो, वो जब हम हटाते हैं ना उसके बाद पता चलता है कि यहाँ पे कितनी गंदगी थी। और मैं पिछले दो तीन दिन से इनसे कह रही हूँ, लेकिन ये सुन ही नहीं रहे और ना इनके पास अभी ऑफिस का इतना वर्क है कि टाइम ही नहीं मिल पा रहा है कि ये मेरी थोड़ी भी इस चीज़ में हेल्प कर सकें। लेकिन एक आध दिन में मैं इनको थोड़ा सा बोल करके ना यहाँ से हटवाऊँगी। और जब ये ड्रॉर मैंने खोल के देखा तो इसमें ऐसी ऐसी चीज़ें थी जो कोई काम की ही नहीं थी। कुछ एक आधी चीज़ें इसमें मेरी थी जो मैं यूज़ नहीं कर रही थी, मुझे हटा देनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी रखी हुई थी। हम दिवाली पे कितनी भी क्लीनिंग कर लें, लेकिन अनदिना जब हम डीप क्लीनिंग करने बैठते हैं ना, तब हमें पता चलता है कि जैसे जैसे हम सामान बढ़ाते हैं ना, मतलब रखने का जो स्पेस होता है अगर हमारे पास मिल जाता है ना, तो हम उसमें पता नहीं क्या क्या चीज़ें ऐसी भर लेते हैं जो हमारे कोई काम की ही नहीं होती है। I think मेरे घर में ही नहीं, सभी के घरों में शायद ऐसा ही होता होगा। और इसमें से ऐसी ऐसी चीज़ें निकली कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। कुछ चीज़ें डीआईवाई की थी जो मैं मंगवाई थी और मैंने यूज़ में लिया था, उनमें से कुछ चीज़ें बची हुई है तो ये आगे कभी काम आ जाएगी। और दो पेपर ऐसे रखे हुए थे कि मैं किसी चीज़ के लिए मंगवाई थी। कई बार क्या होता है ना, बच्चों का अगर सोसाइटी में ही बर्थडे है और अयन को जाना होता है ना, तो मुझे सडनली जो है ना पैकिंग के लिए फिर प्रॉब्लम हो जाती है। तो मैं क्या करती हूँ, पैकिंग पेपर मंगा के रखती हूँ कि किसी भी बच्चे का बर्थडे हो और मुझे अगर कोई गिफ्ट वगैरह पैक करना हो तो मैं आराम से पैक कर लूँ, मुझे दिक्कत ना हो। घर में अगर चीज़ें रहती है तो फिर वो काम ही आती है। और यहाँ पे देखिए मैंने जो है ना ये छोटी सी एक बुक देखी और ये ड्राइंग की बुक है, पूरी खाली पड़ी है, पता नहीं क्यों इसमें अयन ने कलर किया ही नहीं।
फर्स्ट पेज और लास्ट पेज में थोड़ा बहुत कर रखा था, हालांकि उसकी ड्राइंग अच्छी है, लेकिन पता नहीं आजकल उसका मूड क्या हो गया, वो बिल्कुल ड्राइंग वगैरह करना ही नहीं चाहता। तो मुझे इसे देख के ना मेरे बचपन की याद आ गई। हम भी जब इस तरीके की खाली बुक देखते थे ना तो उसे लेके फटाफट ड्राइंग करने लगते थे। लेकिन आजकल के बच्चों के साथ इतनी सारी एक्टिविटी हो गई है ना कि उन्हें पता नहीं कुछ चीज़ों के लिए टाइम ही नहीं मिल पाता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो साफ़ किया उसके बाद कितना सारा स्पेस इसमें से निकल के आया कि इसमें भी बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी, मतलब काफ़ी ज़्यादा स्पेस है कि मैं और चीज़ें इसमें रख सकूँ। और दूसरी साइड में मैंने अपनी क्रॉकरी की कुछ चीज़ें रख रखी है, ग्लास वगैरह, प्लेट्स वगैरह, जो मैं डेली में यूज़ नहीं करती हूँ। मेरे किचन में इतना स्पेस नहीं है कि मैं वहाँ रख सकूँ, तो मैंने यहाँ पे ही इसे अरेंज कर दिया था। और कई दिनों से मैंने टीवी भी है ना अच्छे से साफ़ नहीं की थी, तो आज मैंने भी साफ़ कर दी। मेरा मूड बना अभी कि मैं इस पे से क्लोथ हटा दूँ, लेकिन फिर मैंने सोचा नहीं, रिस्क नहीं लेते हैं, क्योंकि अकेले का बस का नहीं है ये, कोई दो लोग होंगे ना तभी हो पाएगा। और अभी ये घर पे थे नहीं, अगर रहते तो शायद मैं इनको बोलती तो ये हटा देते। तो मैंने एक बार ऊपर ऊपर से ही अच्छी से जो है ना पोंछ दिया है ताकि जो भी डस्ट रहे वो निकल जाए। तो गाइज़ अभी शाम का टाइम हो रहा है, छः बज रहे होंगे और चाय पीने के बाद मैंने तुरंत जो है ना आटा लगाया था मठरी बनाने के लिए। तो मैंने इसमें आटा ज़्यादा दिया है और मैदा बहुत थोड़ी दी है बस, क्योंकि अयन को ना मैदे की अच्छी लगती है और मैं नहीं बनाना चाहती हूँ मैदे की मठरी, क्योंकि मैदा अच्छा नहीं होता यार शरीर के लिए। क्योंकि क्या है कि अगर आटे की बना दो ना तो बच्चा दो ज़्यादा भी खा लेना तो ये टेंशन नहीं होती है कि कुछ अनहेल्दी खाया है। और काफ़ी दिनों से मुझे ये बनाना था और अभी शाम का टाइम है, इस टाइम पे थोड़ा बहुत टाइम मिल जाता है कि कुछ एक्स्ट्रा का अगर काम हो तो वो कर सकें। तो मैंने चाय पीने के बाद तुरंत ही आटा लगा लिया था। और इसमें ना सारा खेल जो है मोइन का ही होता है। आप मोइन अच्छी से देंगे तो आपकी मठरी उतनी ही सॉफ्ट बनेगी। और अयन को ना गोल वाली से ज़्यादा अच्छी ना कटिंग वाली लगती है, तो वो बोला मम्मी आप कटिंग वाली बना दो। और मैं यहाँ पे बना रही थी तो वो आ गया था मेरी हेल्प करने के लिए। वो नीचे से जस्ट खेल के ही आया था, मुझे आधा पौन घंटा लग गया। मैं दो तीन राउंड उतार चुकी थी और बस ये लास्ट के एक दो राउंड ही बचे हुए थे। और सुबह में जो मैं चना लेकर के आई थी ना, उसकी मुझे अभी बनानी है कढ़ी। चने की कढ़ी बहुत अच्छी लगती है। अगर चने की क्वांटिटी अच्छी है तो आप आलू चने की सब्ज़ी भी बना सकते हैं, लेकिन मेरे पास इतना था नहीं, उसके पराठे भी बनते हैं, लेकिन मैंने सोचा कि चलो आज कढ़ी बना लेते हैं, क्योंकि कुछ भी एक्स्ट्रा के काम करें फिर खाना भी बनाना होता है तो थोड़ा सा हेट्रिक सा लगने लगता है। तो ये बोले कुछ नहीं है, आज आप कढ़ी बना लो, हम कढ़ी खा लेंगे। तो बस यहाँ पे मैंने दही निकाल लिया है इसमें बेसन डालूँगी, थोड़ा सा हल्दी, नमक, थोड़ी सी लाल मिर्ची और चना मैंने पहले ही छौंक दिया था। गैस की फ्लेम को ना एक बार बंद कर दी थी क्योंकि मैं इधर भी बीच बीच में काम भी कर रही थी और उधर अगर गैस चालू रहती तो चने जल जाते। तो आज मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक का मैंने आप लोगों के साथ अपना रूटीन शेयर किया कि मैं दिन भर में क्या क्या काम करती हूँ। आपको क्या चीज़ अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye.